किसान भाइयों, ये जो आप देख रहे हैं सुंदर सुंदर छोटा छोटा फल, ये जो है लीची है और ये जो है छत्तीसगढ़ में है। और ये देख रहे हैं जो इधर आप धान का खेत देख रहे हैं, छत्तीसगढ़ में रबी की क्रॉप ली ली जाती है धान की तो धान के बगल में लगा है। अब फल जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना ज़्यादा जो है इसमें फल लगा हुआ है ये एक पौधे में, ऐसे ही रो में तीन चार पौधे हैं। तो लीची जो है सबसे ज़्यादा बिहार में फ़ेमस है, बिहार की जलवायु लीची के लिए उपयुक्त है, लेकिन आप जो है छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश या फिर अन्य जो राज्यों में भी आप लीची को जो है लगा सकते हैं। ये लीची पिछले दो तीन साल से फल रहा है, तो इसमें क्या प्रॉब्लम आती है वो मैं आपको बताता हूँ कि देखिए, जब ये लीची अभी तो अच्छा होता है, अच्छा से फल भी इसमें आते हैं, जब ये पक जाता है ना तो पकने के बाद इसमें जो है जो बिहार की लीची में जो कलर आती है, एकदम आप देखेंगे पिंक टाइप से जो कलर आती है, वो कलर इसमें नहीं आती और ये फट जाता है। मतलब यही एक समस्या रहती है हमारी छत्तीसगढ़ की मिट्टी में। लेकिन अगर आप इसको जो है ढकने की उपाय करते हैं, जैसे कुछ इसमें अपना जो नेट वगैरह लगाते हैं, तो निश्चित तौर पे ये फल जो है फटेगी भी नहीं और अच्छा भी जो है कलर देगा। और ये एक पौधा है, फल तो काफ़ी अच्छा है, मतलब ये टीक अच्छा रहा है, मतलब कि हमारा जो वेदर है छत्तीसगढ़ का या फिर एमपी का जो ये वेदर, उड़ीसा का जो वेदर है, इसमें लीची हो सकती है, हो रहा है काफ़ी अच्छा तरीके से, टिक भी रहा है। और फल की मैं वही बताया कि वहाँ पर जो है जब ये पकता है ना तो इसकी क्वालिटी थोड़ी सी घट, टेस्ट में कोई दिक्कत नहीं आता, टेस्ट परफेक्ट रहता है, जैसे बिहार का लीची का जो टेस्ट रहता है सेम ये लीची का भी वैसे ही टेस्ट रहता है, बस इसके जो है उसमें दिक्कत आती है देखने में। फिलहाल आप भी अगर जो है लीची लगाने का प्लान कर रहे हैं छत्तीसगढ़ या फिर मध्य भाग में, तो आप लीची को लगा सकते हैं। ये डेमोस्ट्रेशन के तौर पे तीन पेड़ लगा हुआ था और तीनों के तीनों पेड़ में जो है ज़बरदस्त फ्रूट जो है आई हुई है और लगभग हर साल आ रहा है, पिछले तीन साल का मैं अगर आपको रिकॉर्ड बताऊं तो। और ये ना है, ये जो है लगभग ना पंद्रह बीस दिन में पकना चालू हो जाएगा, अचानक से पकता है तुरंत ख़त्म हो जाता है। निश्चित तौर पे आज का वीडियो आपका काम आया होगा, अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।